नमस्कार दोस्तों प्रावेक लिष्ट के अंलाइन पूर्टल पर आपका हार दिश्वागत है नहीं हूं सॉपिस्पान लेपो दोस्तों किसी वीडियो में हमने रिष्टम से अप्रे चल रहा था उसमाल पर जाए गए जे हमने इसका प्राविजद परिपत कर निर्मान किया था और यह देखा था कि जब हम किसी विद्जुच परिपत में कामाने वाले उसका रहा है जिनना में एक बैटरी एक चैल एक धारने अंत्रा तो कि अल्पमान का प्रशिरूज इसके सामान करके हमने एक बोल्ट मिटर जोड़ करके हमने इसमें पुंजी जोड़ दी कि एर हमने इसको अच्छी तर करना चाहरा था कि वह दिए अच्छा था वंगा नियूंस उसको अच्छी तरह समझना आप दुबारा रिवाइश करना समझने आतो कोमेंट करके आप मुझे दुबारा पूश सकते हो अब जो हमने आउम का नियम पढ़ा था उस ओम को नियूंस में हमें दो चीज इसे क्ल अब जो हमारे बिंदू रह गा है ना अब उन बिंदू को पहले हम पढ़ लेते हैं जब नुमेरिकल आएंगे वेश्का जबन भी खाल जागा लेकिन आपको इसके याद रखना है चूंकि वेश्के तूतर होंते ही सामांतर क्रम से अनिकरम समय हो जाएगा ने बिंदू को अंके जो बेवोर्ड के एक्दाम में जो नुमेरिकल लाते हैं इसी सूचर से हो ढूं से जाइख जाहां आक का हैं आहिए आक को पताए भी ज्वांतर है आई ज़िद्धारा है और प्रतिर हो जाए उनके मात्रिक जेह लगली होते हैं रिखाव निकरमन बिभांतर का मात्र पुल सब्सक्राइब एक बार अवर इसके मह पढ़ा दोता हूं और रोज समा थेके जो हुआ कि अगले विवाव और विवान कि भीवाव और विवान की और जिता बीवाव विवान की अपने अलगला पढ़ते देखिए ये विवाव है अब इसको आप धाम से समझने इसकी परिवासा क्या है और इसका कूछ तो देखिए विभाब और विभानतर ये लगभग एक यह थे हैं थोड़ा सा इन्द फोड़ा सा फर्ट है वह समझने आ जाएका तो हम पढ़ें इसको तो आपको समझने आ जाए तो विभानतर क्या है कि देखिए कि यह कोई चालक सार है कि लिग में क्या ताम करों कि इससे चालक सार जो यह चालक सार में बनाए है प्रेड़ा था इसको देखना है यह कोई चालक तार है यह इस चालक तार में देखे अगर यह इसका यह पहला बिन्दू यह है और यह बिन्दू भी है मैं यह जिदी क्या काम करूं एकाम धनाविश क्यों को अब धनाविशन लिख सकतो लख पनिशा लगा एकाम धनाविश को एक बिन्दू से दूसरे बिन्दू तक यानि मैं इसको अगर एकाम धनाविश क्यों को जो कहां रखा हुआ है यह पर रखा हुआ है इस एकाम धनाविश को बिन्दू भी तर यानि दूसरे बिन्दू तक दूसरा बिंदू भी है यदि एकांग धनावेश की तो एक बिंदू से दूसरी बिंदू तक ले जाने में कि एकांग धनावेश को एक बिंदू से दूसरी बिंदू तक ले जाने में क्या घाय कार तो यसको यहां से यहां टाकर लेजाने में सब्सक्राइब करना पएक तो अब देखी जी समझ तो मैंने इस बात को हुँ नहीं कि रासम पड़ा है कि प्रफिक कर्फ़ों के पृत्सी प्रत्सी कर अब बगद कर तो अब देखिए मैं अगर इस क्यू को उठा करके यहां से इस तरह से एगिंदू की तरह ले जाओंगा तो इस प्रिशी कर्शन बल इसके काम करता है हम चलते हैं मैं आगे की तरह चल रहा हूं तो आपने इस बात को नौमित लास में अच्छों से पढ़ा है कि प्रिशी क्रिया इस प्रिशी क्रिया बल लगता है इसे घर्शन बल चाथे प्रिशी क्रिया बल होता है तो देखें यदि एक आंग धनावेश को एक बिन्दू से दूसरे बिन्दू तक ले जाने में क्या गया का डबल व हो तो उसके शिरो पर अब देखिए विभांतर जो है न भी ये यह क्या होगा बिव हंतरगी होगा ये इन देखिया वंदिखी ऐखिंखी को एक बिन्दू से दूसरे बिन्दू तक ले जाने में क्या गायाका prov conseguir बिखांतर के बराबरित हो और दूसरे बिख्युत्षैत्र के बारे आपको पता है कि बिख्युत्षैत्र पर बिख्युत्र ऑब पर क्या का विद्धितृमर रॉज्टन करना है,kyo कि अनन्ट पर विद्धू चेत्र का मनना घंन आप एक हमें। क्या काम करना है एकांग धनावेश आपको विवांतर की परिवास आयाद रखने एक विंदू से अप्षाओ तो विद्धुत परिपत में लिसके इसके तीन तरह लिसके तो कैसे कैसे लिसके विद्धुत परिपत में अजills बिद्धुत परिपत में बनाया नमें एकांग घना वेश को विद्धुत परिकत में एक विंदु से दूसरे विंदु तक ले जाने में क्या गयाकार रे कुंश के बाराबर की परिवांतर के पर समच चलिक भूगे आव इसको अब तो आपको विवानतर को कहते हैं समझे है या तो इसकी परिवासा होगा ये तो इसकी परिजासा होगे अब इसको बने के रूप में देखता हैं देखें क्यों यदि अब ती दर रिड़ों जादा लंबा हो जागा छोटा बिंदों में तीद लिड़ों दो बिंदों ये तथा भी से लिए विर्भान का क्यासे होगा एक बिंदों दो बिंदों ये और भी चेवी इसमें विवान कर यतने हैं तो पहले दीदों पर तो क्या होगा एक समझ रहा है दूसरे पर अब माहिनस का चिंद क्यों हो रहा है क्योंकि हमने देखा स्रती कर्षन बल के गुरुत किया गया कार है हम जब इस Q को एक बिंदों ये से बी की तरफ ले जाएंगे तो एक बल इसके विप्रीद दिशा में कार्य करता है जिसे घर्षन बल क्याते है प्रिशी कर्षन बल क्याते है उस बल के कानव इसको लिखने की कासे आउसकता नहीं है लेकिन आपको याद रखने है ये विवान कर जिबाए हो ये इसको इसका सूत्र होता है गनित रुक ये इसकी परिवासा एक धनावेज को एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक ले जाने में किया रायकार रिभान पर कहलाता है अब इसकित्र से मैं असानी से परिवासा इसके बिंदू से बीतर जब इसको ले जाते हैं तो हमने देखा है कि जो किया रायकार रहे हों कि इसके बराबर का विवांतर के बराबर जिसको मिस्कारा से लिए सकते हैं आपको ये तुस्यार रज़ना विवांतर का भी वराबर विवटे कि परिवासा क्या थी एक कांग दना विश्कों एक दिन दूसरे दूसरे बिंदू तक ले जाने में प्यागार करता जाता है तो मिटा दूसको अब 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 दिक्री ब जो बीन्दों के दो बिन्दों की मद्दे जो शोरू पर उपर होने वाला विवांतर विवांतर का मात्रक बोल्ट होता है वेला बूल्ट को मात रेते हैं तो आप दिक्षिक इसे ने सुन लेऊं विभांतर को वी से घ्ट सकते हैं इसका मात रेת वोय घ्या का ऑफ लिक का हम यह दूनों चीजें पॉमन है तो आपको पता रग गया कि jon यर्ष विभांतर को भी से जब करते हैं स्कमाइत्र को भी रत करते हैं इसकी बारे में आपको बता को वीटres बद्द्य अंतर करें लेकिन इसके पहले आपको आप कि आप अप पर है इसके दो ना नहीं को बद्द्द लगाए जाए कि इसके बार में बद्द याद रखने है और इसके बारे में इसके तरफ किया है कि यह हुनित में उसमें उसमें क्या पड़ाता विभांतर में पड़ाता कि यह काम धनावे इसको एक विदू से दूतरे विदू कर ले जाने में किया गया कारे को विभान पर कहलाता है लेकिन अब इसमें पहले बिन्दु को एक बिन्दु का नहीं है इसको अनंत मानना पड़ाईगा अनंत से एकांग धनावेश को अनन्थ से मैंने पर यह बिंदु एक और अनन्थ के ना पड़ाएगा हूं क्योंकि अनन्थ और इस बात को पड़ चुक्त है नौने कि लातने अनन्थ पर बिद्दुष्ष्षेत्र का माल नगर नहीं होता है तो देखें विद्दुष्ष्ष्षेत्र के किसी बिंदु विद्दुष्ष्षेत्र का कोई बिंदु क्या था भी जोसमें हमने क्या पड़ाता है एक बिंदु से दूसरे बिंदु अनन्थ से दूसरे बिंदु अब उसको आप विद्दुष्ष्षेत्र में कोई बिंदु पहले बिंदू A को अनंत माना है तो एकाम धनाविज को अनंत से दूसरी बिंदू तप लिए जाने में अब वहीं प्रत्यकर अंदर पिरुद्धि किया गया कार है कि क्या क्या कहलाएगा कि विपव को किया जो करें गया जो कार है जैके व्ढुको अब इसमें से लेकान दूरह जाने नहीं है बिवान करके लाता है लेकिन मैं इस प्रतिकर्शन सब्सक्राइब करता है इसको उन्हें पर चुट है अब यह जो हम जब मैं इस कांध धना विश्क्यू को एक बिंदु या नं से दूत्रे बिंदु तक ले जाओंगा तो यह जब इसको इदर से ले जाओंगा तो इसकी बि चैनल तो यह बात आपको commonly यारतमे की विधानतर में तो एक यह से दूसरी बेंदू से दूसरे ज़ाने में किया जाओंगा तो स्कार्णे श्तबर टेंदु पर इंते रेक वोई तीज अनन्स तथा दूसरे बिंदू अब अनन्स को मैं एक बिंदू मान रहा हूं देहां रखना अनन्स का मतलब ए विद्धु छेत्र का दूसरे बिंदू क्या है विद्धु कितना बैट सा देखते हैं वजबाग वी ए माइनस वी वी बराबर डवली बटे क्यूँ यही तो था उसमें इस हैं बाद इसमें एक बिंदू को अनन्स जिसको जमाना है दूसरे बिंदू भी है विद्धु छेत्र में यह क्यूँ बटे अब देखे एक बाद जिसमें मैं आपको बता शुका हूँ क्या बता शुका हूँ कि अनन्स पर विद्धु छेत्र कमान जीरो होता है तो अब पहला बिंदू यह अनन्स है ना अनन्स पर तो आपको यह लिखे ना आप यतने चाह पर लिख सक्षो हम जानते हैं कि अनन्स सबसुने होता है इसको मन जीरो कना पले बेंदू छेत्र पर अनन्स पर विद्धु छेत्र कमान जीरोडिंत जीरोडियों मैंनस जीरो इसको परख्चांत्राम कर लो इसको देख लो वही सीत्रा है न तोतर अब इसको लिखना चाहिए दोनों को इसकी बता रहा हूं एक आंग धनावेश को अनन से दूसरे बिन्दु तक ले जाने में त्वरिश कीए भी हो बिना त्वरिश काना त्वरिश का मतलब भुमाना त्वरिश कीए बिना किया हुए पादरी विभवको एक आंग धनावेश को एक बिन्दू से दूसरे बिन्दू तक ले जाने है अब बिना परिस्ट किये हुए एक सब्द जो करिफ सब्दार है उसको भी आप इंपलोड कर सकते हो या फिर में लिख सकते हो कि एक आंग धनावेश को एक बिन्दू से दूसरे बिन्दू तक ले तो आप उनको जो से आपको व्रुद की परिवांता साथ परिवांतर को वे लिक सकते हो सी के बिवा और विवांतर में दोनों का सेंब ढूतर है अनंध सब्य उनकी दोनों सुस्वाओंतर है में आपने वाला अपकरम गोल्ट मितर होता है रोड़ मितर को वी से लिखते हैं और विवांतर का जो मात्रा कोता है वोल्ट उसको भी है वी से सिर्मिश यह दिनगे की अपदर्शिक यांकर तिके मेरे साथ से बिस्कल्ली विवांतर आपको समझने आजा होगा अब देखिए और मैं मता रहा हूं उसको रेखिया और एक चीज मैंने देखिया है अब मेरे पास या बुक तो एविलिवल है नहीं उसमें नुमेरिकल ना आपने सवाल उनकोपमेंट में मैं पूछ सकते हो कि सब्सक्राइब पेज नमबर बता सकते हो पहली विडियो मैंने आपसे पूछा पेज नमबर इतने पर वह आंकीक परिषन है या थिर ओधारन है एक चांपल है उनका पूछते क्यों है करो उनको अजब तक उनका परोगने चुछ सब्सक्राइब और यह होंगे कब जब हमारी दुबिन्वें कॉंसेप्ट है इस पर आधारी दूतिन सवाल में दिमाग में अब आएं उनको मैं सरवारा आधेकि इस सवाल है कि यह दी बिद्धुत वर्व के तंटू में अब सुनलो मैं लिखने लिख देता हूं यह दी बिद्धुत वर्व के तंटू में यदि विस्ट वल्ग के चंतु में 300 कूलाम आवेश 300 कूलाम आवेश 5 मिनट तक प्रभाइश होता है समय कितना दे रखा है 5 मिनट 5 मिनट तक प्रभाइश होता है विद्द परिकत में प्रभाइश धारा का परिणान जाद कीजिए विद्द फिर के रहा है तो विद्द परिकत में कि पुर्वाहित धारा का परिमान ग्यारती जी यह सवाल अब देखिए आपने विजुद धारा के कॉंसेस्ट को जब पढ़ाए इस विजुद धारा के दारे मुने परिवासा पढ़े ने एक बार और बता देना चाहता हूं आवेशों के प्रवाहित दर्गों विजुद ध कूलां विजुद धारा बरबर होता है आवेश वाते होई अंब ग्तला के तंट मैं 3 को कूला आवेश örνο जिसको कि तो यह लिखतो है आपको सुर्शन करा है है कि दिया है क्या दे रख रहे है क्यू बराबर कितना दे रख रहे है 36 कूला हूं फिलिक देता हूं में हिंडी में रिख गाना फोला हूं हमें क्या दे रख रहे है समय कमotalab t Minit कि तो हमसे पूछ रहे कि बिद्वित परिप्द में प्रवायच होने वाली दार आया आई गामान जाता ना क्या जाता आई कमान आपको इसमें हम जान से हैं कि दीखिए इस निया दो आगे कुछ बात और याद रहुए फमे अगर सब्सक्राइब करना पड़ता है क्योंकि कि इसको टो इसे पांस में तो पांस मिनाट में कितने आ पर दोना हासे कितना हो गया कितना हो गया 300 सेकेंड और यह नहीं हो गया वह यही परसा 300 सेकेंड और मुझे बता जो इसके लावा क्या था कि अब क्या जानते हैं हम जानते बिद्धु धरा बरावर क्या होता है आप इस बते कमें अब तो अब इनके मांद कितना है 300 कमान भी कितना है कि अब के इस फर्मांद कितना है आई बरावर एक एंपिर इसका मास्रा आपको लगाना पढ़ाइगा वुद्ध्य धरा का पूछ आप पूछ लगाना पढ़ाईगा और विभान सर्ज्छ करवाया तो बुच लगाना पढ़ाईगा आई एंपिर हिली मिलग दो यह लगा दो कितना है इसको मटा देता हूं देखिए क्या रहा है कि किसी मटा देखिए करके इसको ना लेना विडियो को शिप करके इंको बार बार नुसार लेना रोख-रौक कि दूसरा दे रख लैं है क्या दे रख अधी कि इसके बारे मैं किसी परिपद में पां़ मिनित मैं किbell vi परिपद में Will पांच मिनिट में हमसे क्या पूद रहे किसी परिपत में पांच मिनिट में साथ सूलाम आवेश प्रभाइश रोगता है ठीक है तो कह रहा है परिपत में धारा की गन्ना चीजिए परिपत में धारा की गन्ना चीजिए अब बता हो वही वही परिपत में देखिए वही बात सुलिशन देखिए इसका हल हम लोग कर रहे हैं अब क्या दे रखा है दिया है पी कितना दे रखा है पांच मिनट और मैं आपको बता चुका हूँ कि जब समय मिनट में दे रखास को किसमें करना पड़ता है सेकन में इसके में गुना कराने के लिए साट से तीन से ठीक है इसके में लिखना चाहँ तो अब पूछ रहे हम से परिपत में धारा की गन्ना करना साट शाहँ तो इस साब को इस थी बराबर आओ थी लेकिन इमाने वहाँ भोई राते हैं यहां हम जानते हैं कि वेधुत धारा बराबर यह उता है वेधुत धाराबर मुझा आयं बराबर क्यों होतें ठीश है कि इंपक्रूष का मांण कितना है तास तो पात्त समय का मान कितना है वेव काया खेन CPEEEE सब्सक्राइब करने जरूद नहीं तो इस तरह से नुमेरिकल जो जाए तो आपको करने जरूद नहीं समझ रहे हैं तो बिद्धु धारा का जो बिन्दु उताओ मेरे से रह गया थे क्यों भुक तो है नहीं मेरे पास में किताब में इस तरह से रहे हैं तो मैं याद करके इसको पराद हुआ ठीक है अच्छा हमने ओम के नियम तक पहले पढ़ लिया था आप विद्धु धारा के आधारी जो सवाल रहे थे हमसे वह हमने कर ले ठीक है अब देखे एक ठीज थी थी हमने जब दोला ओम के नियम का प्राइब सप्चीा पान कीया था उम के नियम को जब Πराळिद सप्च्रिए पराता ताAUm के नियमें के क्या दिखा mantenशा है की डिब्दु परिकत के मिर्मान करते है उसके प्राइब सप्च्च्यान में उसमें हमने एक एक बोल्ट मेतर जोड़ा था अब यह इमीटर और बोल्ट मेतर क्या हैं आप थोड़ा सा समझ लोगे से मैं आपको बता दिया था मैंने कि एमीटर एक ऐसा उसकारन है जिससे ज़िद्धु धराका मान जाद के जाता इमीटर की बात कर रहा हूं और इसका देखिए मीटर जो से बनता है कि जवाब में उनके नियम का प्राविक सक्त्यापन के साथ आमने इसमें बैटरी एक धारानियां क्रेक्ट एक बोल्ट मिटर जोड़ा था एक कुछी जोड़ करके हमने विद्धु पर कर रहा था बनावत उसकी हमने कुछी तो अब यह इमीटर बोल्ट मिटर क अब चाहिए में आपको बता जता हूँ एक बोल्ट मिटर यहां इस तरह से दथ इस थी और टीयां चालिस इस तरह जिंगा इसे होते ही इसा इस तरह का मिटर होता है ऐसे बोल्ट मीटर होता है और बुल्ट मीटर को इस तरह से जोरते थे इमीटर को ते सावांतर क्रम में जोरता है जोर तो विंगों के मदध भ़नपर गया तेंसने सामान तरह में जोरता है आप उमीटर क्या था एंहितर के बारे में पढ़ाता है कि उमीटर एक ऐसा उपकरना है ऐसा यंत्र है ऐसा साधन है इसके दौरा विद्धु धारा के मान को जाद किया जाता है विद्धु धारा के मान को मापा जाता है बोल्ट मिटर क्या है, बोल्ट मिटर की बारे में आपको लिखने है कैसा उख करन है, जो क्या काम करता है, दो बिदुओं के मद दुवांतर को बछलाता है, तो आगर आप तुम से यह पूछे कि विद्ववव के अलावा जो हमने बिदु बढ़ा है, आप जिके इसको मैं ए और मैं नहीं बता दियола मनेस फ्रसटे ऊप्षिक अमिग मैं लुटा जातुलद्र है अब मैं मैं हुटत दिन का है और बोल्ट मिटर दियो में अब यह दोनों इमीटर की बैरान करेंब, आपको लिखना है, इमीटर एक ऐसा उठकन है, जिसके द्रींटर निसरी बाथ इमीटर को हमिशा विद्धुत परिकत में स्रेनी क्रम में जोला जाता है इस को हमिशा समांतर क्रम में या पार्स क्रम में जोला जाता है इसके द्वारा आपको याद रखना है विद्धु धारा के मान को याद किया जाता है इसके दारा बिवान सर्केमान को जाच के रहा जए है तो यह तीन अंकर को आपको कम से कम याद रखना तो इमीटर क्या है बोल्टमिटर क्या है आपको इस नहां पर जिए टो दोस्तों इन को आप लिखे ना स्किप करके और बद मुझे बता देना जैसा भी कुछ हो उसके ब यह वीडियो में मैं अधिन देले के आगए